गौन्द कतीरा छोटे से पेड़ से निकलने वाला रस गौन्द कतीरा बड़े काम का है अगर आप कम्प्यूटर, लैप्टोप या मुबाइल पर ज़्यादा काम करते हैं और आखे ठक जाती हैं तो गौन्द कतीरा आपकी आखों के लिए रामबान है इसे खाईए, दूद के साथ पिएं और आखों पर लगाएं जादू सा आसर करेगा गौन्द कतीरा के शरीर के लिए अनेक फायदे हैं गौन्द कतीरा को अनेक तरीकों से इस्तेमाल किया जा सकता है आज हम गौन्द कतीरा को भीगो कर दूद में डालेंगे मिस्री के पाउडर और रूवजा के साथ दूद में मिलाकर पीने से शरीर की गर्मी दूर होगी इसके अलावा गौन कतीरा आखों की रोशनी बढ़ाता है गौन कतीरा एक चमच ले और रात भर एक कटोरी में पानी डाल कर छोड़ दे सुबह ये पूरी कटोरी में मिलेगा भीगे वे गौन कतीरा को दूद में डाले और साथ में मिस्री का पाउडर वे रूवजा मिलाकर पीने से शरीर की गर्मी को भगाता है आखों के रोशनी भी बढ़ाता है भीगे वे गौंद कुतीरा की मलम बनाकर चैरे वे हात्व पर लगाने से जूरियां खतम हो जाती है गौंद कुतीरा की पेट चैरे पर लगाने से काले मिशान भी तेजी से मिट जाते है गौंद कुतीरा की मलम लगाने के साथ खाने से और अधिक लाब मिलता है गौंद कतीरा को दूज में पीने के अलावा इसके लड़ू भी बनाए जा सकते हैं लड़ू बेशन आठावे सूजी से बनाए जा सकते हैं इसे बर्फिकी से भी दे सकते हैं और मखाने से भी बनाए जा सकते हैं इसके अलावा गर्मियों में गोंद कतिरा सूप में डाल कर भी पिया जा सकता है ये सबी रेसिपी आपको मेरे चैनल पर देखने को मिल सकती है बस चैनल को देखते रहें, लाइक करें, सबस्क्राइब करें और कमेंट जरूर करें आपका प्यार इसी तरह मिलता रहे, सेहत से जुड़ी लावकारी रेसिपी आपकी नजर करती रहूंगी इस रेसिपी को अपनों और दूसरों में शेयर करें और ज्यादा से ज्यादा लोगों को फायदा पूर्चाएं आपका पूर्चाएं आपका पूर्चाएं आपका पूर्चाएं आपका पूर्चाएं आपकाएं झाल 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 झाल